नमस्कार। तो फाइनली कंट्रोवर्सी से पर्दा उठ चुका है। Elvish Yadav और Manisha Rani की जो कंट्रोवर्सी चल रही है उस पर फाइनली Manisha Rani ने दो टुक जवाब दिया है। चलिए आपको बताता हूं कि आखिरकार मनीषा क्या कहती है और कैसे मनीषा ने एक बात साफ बोल दी कि elvish controversies create करता है। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, मैं राहुल बोध। सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक पेस्ट कर दिया, उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब Elvish Yadav की अगर बात करें तो रिसेंटली elvish और मनीषा की एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी सामने आती है जिसमें कि आ, मनीषा ने उसको अनफॉलो कर दिया है। हालांकि elvish अभी तक उसे फॉलो ही कर रहा था। अब इस पर जब उनसे रिसेंटली सवाल पूछा गया तो Elvish Yadav ने एक जवाब दिया था और कहा था कि भाई मैं ये बच्चों का खेल है, ये सब चीजें, ये बचकाना हरकतें नहीं करता। तो बेसिकली उन्होंने मनीषा को टारगेट करते हुए बात बोली थी। अब Manisha Rani जो कि अपने रिसेंटली काफी ज्यादा चर्चा में आ गई थी झलक दिखला जा जीतने के बाद, जो कि वाइल्ड कार्ड थी, और ऐसे में Manisha Rani ने अब एक और बड़ी बात बोल दी और वो बोला है कि elvish जो है वो कंट्रोवर्सीज create करता है। जी हां, आप लोगों को बता दूं तो उस पर्टिकुलर उस वीडियो में मनीषा कहते हुए नजर आई है कि दरअसल एक्चुअल में बात बता दी जाए तो elvish और मैं जो है इस बात को लेकर बिल्कुल भी नहीं थे कि उसे मैक्सटन ने पकड़ लिया है, मैंने सपोर्ट इसलिए हटा दिया। नहीं, एक्चुअल में क्या हुआ था कि हमने एक कोलैबोरेशन किया था साथ में और उसने जो है उस कोलैबोरेशन में मेरी फोटो ना डाल के अक्षय कुमार के साथ वो फोटो डाल दी। अब दोनों की तरफ कोलैबोरेशन है, एलविशा की दोनों तरफ चर्चाएं हैं, तो भाई एलविशा की जब दोनों तरफ चर्चाएं हैं तो मेरी फोटो भी डालो। मैंने फोन करके उनको बोला, नहीं किया उन्होंने। फिर बोल रहे हैं कि अगर फिर elvish ने साफ तौर पे बात बोली कि अगर करना ही है तो इसको बोल दो कि अपने माँ बाप की फोटो डाले साथ में। तो ये बात मनीषा को हर्ट कर गई और मनीषा ने तुरंत इस बात को लेकर कह दिया कि elvish और मैं जो है अब दोस्त नहीं है, प्रोफेशनली हम काम करेंगे नो डाउट, लेकिन पर्सनली कुछ भी नहीं। और मनीषा ने यहाँ पे ये भी आरोप लगाया कि उससे पहले भी elvish ने मुझे अनफॉलो कर दिया था और मैंने उसको कॉल किया था और पूछा था कि भाई तुमने मेरे को अनफॉलो क्यों करा। तो elvish ने ये जवाब दिया था कि सोशल मीडिया में बातचीत होगी, सोशल मीडिया पे कंट्रोवर्सी बनेगी तो मजा आएगा। तो दोस्तों अब कहीं ना कहीं सेलेब्स की भी पोल खुल रही है कि कैसे जो है इस तरीके की कंट्रोवर्सी वो create करते हैं। अभी रिसेंटली चिंटू और, क्योंकि फैंस भोले भाले होते हैं, हम जनता जो है वो भोले भाले हैं और हम लोग यही बिलीव करते हैं कि हाँ इन दोनों के बीच में कुछ कुछ राड़ा हो गया है। सेम ऐसा अभी जो है चिंटू और इनके बीच हुआ था, ईशा मालविया के बीच में। अब पता नहीं कितनी बात सच है कितनी नहीं। प्लस यहां पर यह भी सवाल अब आता है कि क्या मुनव्वर को इस तरीके से हग वग करना ये elvish की क्या स्ट्रैटेजी थी? क्या elvish सोशल मीडिया पे कंट्रोवर्सी create करना चाह रहा था, और या फिर अभिषेक के साथ जो मचमच हुई थी वो सब क्या था? खैर पता नहीं, आपको क्या है कहना दोस्तों इन सारी कंट्रोवर्सीज को लेकर कमेंट करके जरूर बताएं। चलता हूं।